विभिन विपच्छी नेताओं की ओर से इवियम को लेकर जैसे सरारत भरे बयान दिये जा रहे हैं। उन्हें देखते हुए केंद्री किरी मंत्राले के लिए राज्यों को ऐसे नेदेश्ट देना आवश्यक हो गया था। की मत्गर्ना के वक्त कहीं पर किसी तरह की इंसा न होने पाए। मत्गर्ना के दोरान इंसा का अंदेशा इसलिए उभर आया है क्योंकि सही विपच्छी नेता खुले आम उत्पात मचाने की धंपियां दे रहे हैं। केंद्र में मंत्री रहे राष्टी लोकसमता पार्टी के नेता उपेंद्र कुश्वाहा ने एक्जिट पोल के आकणों को चुनाव नतीजों को प्रभावित करने की साजिस करार देते हुए फून की नदियां बहाने की बात की। तो इवियम के खिलाब फ्रस्टचार करते रहे आम आदमी पार्टी के एक नेता ने कहा कि चुनाव आयोग दंगे कराने और देश को ग्री युद्ध में धकेलने का काम कर रहा है। इसकी भी अंदे की न करें की ऐसे बेजा बयानों के वीच इवियम को संदिक बताने का चिल्चिला तायम है। इवियम के खिलाब माहौल बनाने के लिए पहले चुनाव आयोग के समझ बेजा मांगे रखी जाती हैं। और फिर उन्हें खुकराये जाने पर अन्याय होने का तोर मचाया जाता है। चिंताजनक यह है कि यह काम बड़े नेता भी करने में लगे पूरे हैं। वे एकचिट पोल को तो किसी साजिस का हिस्सा बता ही रहे हैं। यह भी रिखांकित कर रहे हैं कि इवियम अब भरों से मन्द नहीं रह गई है। समझना कटिन है कि जब इसके पहले मद्दान बाद परचियों की इंती मद्गर्ना के बाद ही होती रही है। तो फिरिया मांग क्यों की जा रही है कि इस बार पहले इन परचियों को गिना जाए। कहीं इसलिए तो नहीं कि अगर कोई विसंगती दिखे तो अंगामा खड़ा करने में आशानी हो। या लज्जा की बात है कि वेविपच्ची नेता भी जान बूज कर इवियम को बदलाम करते हुए दिख रहे हैं। जो इसी मसीन के सहारे अकीत में सत्ता हासिल कर चुके हैं। वैसा तब कर रहे हैं जब बीते कुछ वर्सों में इवियम को और अधित विश्वस्णी बनाने का काम किया गया है। आर्क जेत चुनाव प्रक्रिया का एक हिस्सा है। लेकिन यह पहली बार है जब आर्की आसंका से इवियम और चुनाव आयोज के साथ भारती लोकतंत्र को पदनाम करने का काम तुन्योजिक तरीके से किया जा रहा है। इवियम विरोधी अभियान को तूल दे रहे नेता अपने प्रलाप से देश को नीचा दिखाने के साथ ही मर्दाताओं का भी निरादर करने में लगे हुए हैं। ऐसा करके वे अपनी अपरिपकता का ही परचे दे रहे हैं। यह फेद की बात है कि मिना किसी सबूत सीवियम पर संदे चताने वाले नेताओं के सुर में पुर्वराश्पती प्रणव मुखरजी ने भी अपना तुर मिला दिया। आखिर उन्हें यह कहने की क्या जरूरत थी कि जरादेश को लेकर कोई संसे नहीं होना चाहिए। और चुनाव आयोग दीवियम की सुरच्छा को लेकर लगाई जा रही अटकलों पर विराम लगाए। यदि किसी का मक्षद ही बेवज़ा के सवाल खड़े करना और अटकलवाजी करना हो तो फिर उसे जुम्या की कोई ताकत संतुष्ट नहीं कर सकती। अच्छा होता कि पुरु राश्पति पुरूदन कर रहे विपच्छी को विदायत देना बेतर समस्ष्टे। पल्याँ पल्याँ अच्छा अच्छा अच्छा